दोस्तों, एक बिगनर को ये पता नहीं होता है कि उसका मुकाबला ना एक स्मार्ट मनी से होता है। स्टॉक मार्केट हो, क्रिप्टो करेंसी हो या फॉरेक्स मार्केट हो, सब यहाँ पर कमाने के लिए ही आते हैं। और आप सबको पता होगा कि ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट सब एक जीरो सम गेम है। अगर कोई कमा रहा है तो किसी को नुकसान करना ही पड़ेगा। तो एक कमाएगा तो एक को नुकसान होगा, एक नुकसान करेगा तो दूसरा कमाएगा। तो एक बिगनर जब स्टॉक मार्केट में आता है तो तो वो सबसे पहले ना सपोर्ट और रेजिस्टेंस पर काम करता है। लेकिन और अब जब उसका रेजिस्टेंस फेल हो जाता है ना कि उसने रेजिस्टेंस पर यहाँ पर एंट्री ली और उसका रेजिस्टेंस फेल हो गया, तो वो ये सोचता है कि हाँ ये यहाँ पे एक और सपोर्ट था, बैंक निफ्टी ने निफ्टी को सपोर्ट नहीं किया, तो वो दस बहाने बना लेता है कि यहाँ पर इस वजह से रेजिस्टेंस फेल हुआ। और जहाँ पर आप जिस रेजिस्टेंस पर एंट्री ले रहे हो ना, वहाँ पर इस, इसमें कोई डाउट नहीं है कि और भी बहुत से लोग ले रहे होंगे, तो उनमें से बहुतों में से एक को नुकसान करना ही पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बिगनर्स के लिए एक ऐसी बेहतर स्कैल्पिंग की स्ट्रेटेजी लाया हूं जिसमें आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बिल्कुल भी यूज करने की ज़रूरत नहीं होगी और आप कभी भी इसका डाटा उठा के इस स्ट्रेटेजी को बैक टेस्ट कर सकते हो, एक साल पुराना, दो साल पुराना, तीन साल पुराना। और इस स्ट्रेटेजी को हम लाइव मार्केट में भी ही यूज करते हैं, लाइव स्ट्रीम में भी यूज करते हैं। मैं खुद भी इससे ट्रेड लेता हूँ और आप में से बहुत से लोग जो इस स्ट्रेटेजी को मेरे से पहले सीख चुके हैं वो भी इससे बहुत से लोग ट्रेडिंग करते हैं। जैसे अमित भाई है, आपको पता ही होगा खतरनाक स्कैल्पर जो हमारी लाइव स्ट्रीम पे प्रॉफिट के कमेंट्स करते रहते हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं इसी स्ट्रेटेजी को यूज करते हैं, क्योंकि ये स्ट्रेटेजी एक ज़बरदस्त स्कैल्पिंग की स्ट्रेटेजी है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना, क्योंकि यहाँ पर अगर आप एक भी पॉइंट मिस कर दोगे तो आपको ना बहुत से लॉसेस हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपने इससे पहले वाली क्लास ली होगी तो उसमें हमने सीखा था कि मार्केट अगर ना यहाँ पर ओपन हो गया और यहाँ पर ओपन हो गया तो हम क्या करेंगे। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में, इस क्लास में हम सीखेंगे कि अगर मार्केट यहाँ पर ओपन हो गया ना तो हमको किस तरीके से ट्रेड को प्लान करना चाहिए। ठीक है, तो देखो सबसे पहले तो जहां पर मार्केट क्लोज हुआ है ना वहां पर आपको इस तरीके से सपोर्ट और रेजिस्टेंस बना लेने हैं। अब हम ये एज्यूम करके चलेंगे, ठीक है, ये हमें मान के चलना, आपको ये थोड़ा सा विक के पास में रखना, बॉडी के पास में नहीं रखना, ठीक है, विक टू विक ही रखना, ठीक है। ये ऊपर अपनी विक है तो ये विक टू विक, नीचे भी आपको विक से विक रखना, ठीक है, बॉडी पे नहीं रखना, ठीक है, इस स्ट्रेटेजी में आपको बॉडी नहीं रखनी है बिल्कुल भी। तो इस तरीके से आपको विक से विक रखना, ठीक है। दोस्तों एक पॉइंट मैं आपको बता दूं कि इसको मोबाइल से बिल्कुल भी ट्रेड मत करना, आपको कम से कम दो स्क्रीन चाहिए और एक तरफ आपको इस तरीके से अपना चार्ट बना के रखना है, ठीक है, इस तरीके से, और एक तरफ आपको ऑप्शन का चार्ट लगा के रखना, ठीक है। और आपका नेटवर्क बहुत ही ज़्यादा फास्ट होना चाहिए और आपको चार या पाँच पॉइंट के लिए ही स्कैल्पिंग करनी है, ठीक है। इस ट्रेड को आपको बिल्कुल भी होल्ड नहीं करना है और आपको बस स्कैल्पिंग ही करनी है। और इसकी मैं आपको दो कंडीशन बताता हूँ, ठीक है। तो देखो पहली कंडीशन ये है कि हमारा मार्केट इस जगह पर ओपन हो जाता है, ठीक है।
और यहाँ पर ओपन होने के साथ में मार्केट का ट्रेंड इस तरीके से ये स्विंग हायर हाई में, ठीक है, पिछली स्विंग हायर हाई में, तो अगर पिछली स्विंग हायर हाई में है वो मार्केट यहाँ पर ओपन होता है, तो अगर आप रेगुलरली 10 लोट से ट्रेडिंग करते हो तो आप यहाँ पर 10 के 10 लोट लगा सकते हो, ठीक है। तो इस वाली कंडीशन में आपको 10 के 10 लोट लगा लेने हैं, ठीक है। अब इसके बाद में देखो कि मार्केट इस जगह पर यहाँ पर ओपन हुआ है, मैं मान के चलता हूँ कि मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ है, ठीक है, इस जगह पर ओपन हो गया। तो अब ये मार्केट हमारे यहाँ पर ओपन हुआ है और इसकी मैं दो कंडीशन बना के बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो ये हमारी एक कंडीशन की इधर है, ठीक है, और एक कंडीशन मैं आपको इधर की साइड बताऊंगा, ठीक है। इसकी दो कंडीशन बनेगी। पहली कंडीशन तो ये है कि मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, और ओपन होने के साथ में कि जैसे ही ओपन हुआ और इस तरीके से मार्केट इसको क्रॉस करके जा रहा है, ठीक है, तो मार्केट इसको जैसे ही क्रॉस करके जाएगा और आपको यहाँ पर एंट्री बना लेनी है, ठीक है। जो रिस्की ट्रेडर है वो ही इस जगह पर एंट्री बनाएंगे, इस वाली कंडीशन में जो रिस्की ट्रेडर है ना वो ही एंट्री बनाएंगे, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूं, तो ये हमारी पहली कंडीशन है, इस वाली में जो रिस्की ट्रेडर है वो ही एंट्री बनाएंगे। दूसरी कंडीशन में आपको जो सेफ ट्रेडर है, ठीक है, बिल्कुल सेफ चलना चाहते हैं, बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं मेरी तरीके से, तो वो ये वाली कंडीशन को यूज करेंगे, ठीक है, इस सेकंड वाली कंडीशन को यूज करेंगे, ठीक है। तो जैसे ही मार्केट इसको अपर साइड के लिए ब्रेक करेगा आपको यहाँ पर इसके अंदर ट्रेड ले लेना है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस होगा और 4 या 5 पॉइंट के लिए आप इसको यहाँ तक यहाँ तक आप आराम से इसको होल्ड कर सकते हो। बस ज़्यादा देर के लिए इसको होल्ड नहीं करना, क्योंकि ये मार्केट ऐसे जाके वापस से इसके अंदर भी आ जाएगा, लेकिन आपको 4 या 5 पॉइंट देख के फिर आ जाएगा मार्केट, क्योंकि यहाँ पे जो इसकी स्टॉप लॉस है ना BTST वालों के, ये हिट होंगे और आपको अच्छा वाला टारगेट मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं अब इसको हटाता हूँ। अब यहाँ पर हम चलते हैं दूसरी वाली कंडीशन में कि सेकंड कंडीशन में आपको किस तरीके से ट्रेड लेना है, ठीक है। देखो दोस्तों, इस वाली कंडीशन में मैं मानता हूँ ये हमारी 9:15 की कैंडल है, ठीक है, ये 9:15 की पहली कैंडल है, ठीक है। और ये 9:15 की पहली कैंडल यहाँ पर जाके इस तरीके से रेड कलर में डोजी बन जाती है, ठीक है। ये कैंडल हमारी डोजी बन गई है। जितनी ज़्यादा कैंडल्स इसके अंदर यहाँ पर बनेगी ना, हो मैं ये नहीं बोल रहा कि एक ही कैंडल यहाँ पर बनेगी, यहाँ पर हो सकता है एक कैंडल और यहाँ पर बन जाए, हो सकता है एक कैंडल और यहाँ पर बन जाए। जितनी ज़्यादा कैंडल यहाँ पर बनेगी ना, इसकी एक्यूरेसी उतनी ही बढ़ती जाएगी, ठीक है। अब जैसे ही ये कैंडल यहाँ पर बनी और अगली कैंडल हमारी यहाँ पे नीचे बॉटम में ओपन होगी। अब जैसे ही ये कैंडल इस कैंडल का हाई क्रॉस करती है इस तरीके से, ठीक है, जैसे ही इस कैंडल ने हाई क्रॉस किया, यहाँ पर आपकी एंट्री हो जाएगी और यहाँ पर इसको आपको आराम से 4 या 5 पॉइंट के लिए आप इसको यहाँ पर होल्ड कर सकते हो, या आप इसको लंबा भी लेके जा सकते हो। इस ट्रेड को आप आराम से लंबा भी लेके जा सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इसके अंदर स्काल्पिंग ही करो अगर ये वाली कंडीशन बनती है तो, ठीक है दोस्तों। अगर ये वाली कंडीशन हमारी बनती है तो आप इसको लंबा भी लेके जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो दोस्तों, तो हमने यहाँ पर एक कंडीशन पढ़ी और उसके अंदर हमने दो कंडीशन पढ़ लिए, ठीक है। अब मैं चलता हूँ दूसरी कंडीशन पे, ठीक है। और इस दूसरी कंडीशन में भी हमारी एक कंडीशन ये रहेगी और एक कंडीशन ये रहेगी, तो इसके अंदर भी दो कंडीशन है, लेकिन अब जो आएगी ना वो थोड़ी रिस्की है। तो चलिए अब चलते हैं हम दूसरी कंडीशन पे। तो देखो दोस्तों हमारी दूसरी कंडीशन की पहली कंडीशन में देखो कि मैं यहाँ पर मान के चलता हूँ कि मार्केट इस जगह पर ओपन होता अपना, ठीक है। जैसे ही यहाँ पर ओपन हुआ, ठीक है, यहाँ पर ओपन होने के बाद में हो सकता है मार्केट थोड़ा ऊपर जाए, ठीक है, और ऊपर जाने के बाद में आए, लेकिन जैसे ही मार्केट, ठीक है, इसका यहाँ पर इसका इस तरीके से लो क्रॉस करेगा, जैसे ही ये कैंडल इसका लो क्रॉस करेगी आपको यहाँ पर एंट्री ले लेनी है इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर आप एंट्री ले सकते हो, यहाँ के इस कैंडल के हाई के ऊपर आपका ऐसा होगा। अब देखो दोस्तों इस इसके अंदर एक ही दिक्कत है कि अगर यहाँ पर पहले तो मार्केट हाई राय में चल रहा था ना, तो आप 10 के 10 लोट ऊपर की साइड के लिए लगा सकते हो, लेकिन इसमें मार्केट इस तरीके से पिछला हाई राय में चल रहा है और मार्केट ने इसका पिछला लो ब्रेक किया, तो आपको इसके अंदर 10 लोट नहीं लगाने हैं, आपको इसमें आपके हाफ लोट कर देने, इसको 5 लोट में ही ट्रेड करना है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा रिस्की ट्रेड है, तो इसको आपको मात्र 5 लोट में ही करना है, ठीक है दोस्तों। अब चलो दोस्तों अब इसको देखते हैं अपन यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे अपना इसके हाई के ऊपर अपना स्टॉप लॉस होगा और यहाँ पर आप आराम से जो पिछला लो है वहाँ तक की या 4-5 पॉइंट के लिए आप इसको स्कैल्पिंग कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये थी हमारी पहली कंडीशन। अब हम चलते हैं इसकी पहली कंडीशन की दूसरी कंडीशन में। इसमें बस थोड़ा सा हम इसका रिस्क कम करेंगे, ठीक है। अब दोस्तों मैं ये अज्यूम करके चलता हूं कि ये हमारी पहली ग्रीन कैंडल बन गई मार्केट यहाँ पर ओपन होने के बाद में, ठीक है, या यहाँ पर ओपन होने के बाद में। तो जो इसका जो पिछला क्लोजिंग था ना, जो इसने पिछला लो बनाया था क्लोजिंग से पहले, ठीक है, और उसके ऊपर एक ग्रीन कैंडल यहाँ पर इसने बना दी, ठीक है। जितनी ज़्यादा ग्रीन कैंडल यहाँ पर बनेगी उतना ही ज़्यादा ट्रेड की इसकी एक्यूरेसी बढ़ती जाएगी, ठीक है। जितनी ज़्यादा ग्रीन कैंडल ये बनाएगा उतनी ज़्यादा इसकी एक्यूरेसी यहाँ पे बढ़ती जाएगी, ठीक है। और जैसे ही हमारी नेक्स्ट कैंडल यहाँ पर ओपन होती है और जैसे ये इसका लो क्रॉस करती है, आपको इसके लो क्रॉस पे यहाँ पर एंट्री ले लेनी है और वही आपको स्कैल्पिंग करना है 4 या 5 पॉइंट के लिए, ठीक है। तो दोस्तों लोड कम रखना है क्योंकि मार्केट इस तरीके से हाई राय में है और इसने यहाँ पर लो ब्रेक किया है, तो लोट आपको 5 ही रखना है, ठीक है दोस्तों। तो अब दोस्तों चलिए हम इसकी बैक टेस्टिंग करते हैं कि इस स्ट्रेटेजी का कैसा रिजल्ट रहता है, ठीक है। दोस्तों बैक टेस्टिंग के लिए हम चलते हैं वही 1 जनवरी पे, ठीक है। तो ये मैंने खोला 1 जनवरी पे, ठीक है। तो मार्केट ओपन हो गया है यहाँ पे, ठीक है। तो ये 1 जनवरी का है, ठीक है। तो मार्केट कहाँ पे क्लोज हुआ है, यहाँ पे मार्केट इस जगह पे क्लोजिंग के अंदर ही ओपन हुआ है, ठीक है। तो मार्केट ने जैसे ही ये लो ब्रेक किया यहाँ पर हम ट्रेड ले लेंगे, ठीक है, और डाउन ट्रेंड में ही आराम से, ठीक है। तो ये हमारा एक ट्रेड हो गया और ये प्रॉफिट में, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट चलता हूँ, ठीक है। तो ये कितना 2 तारीख का है, ठीक है। तो 2 तारीख को मार्केट कहाँ पे क्लोज हुआ है, इस जगह पे क्लोज हुआ है, ठीक है। मार्केट यहाँ पर क्लोज हुआ और जैसे ही हमारे यहाँ पर ये कैंडल क्लोज करी, क्रॉस करी, एक ट्रेड हमारा यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों हमारे ट्रेड प्रॉफिट में गए, ठीक है। अब यहाँ पे मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, इसकी तो अलग ही कंडीशन है, ठीक है। ये हमारी वो कंडीशन नहीं है।
ठीक है। तो अब हम चलते हैं कहाँ पे, हाँ यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ है, इसके अंदर मार्केट ओपन हुआ नहीं है तो हम यहाँ पे ट्रेड नहीं बनेगा, ठीक है। अब ये भी इसके अंदर ओपन नहीं हुआ है, ठीक है, अंदर ओपन होना चाहिए, ये भी इसके अंदर ओपन हुआ है, ठीक है। ये वाला देखो यहाँ पे कैंडल क्लोज हो गई थी और मार्केट इसी के अंदर ओपन हुआ है, ठीक है। तो जैसे इसके अंदर ओपन हुआ और ये ट्रेड हमने लिया भी था इस तारीख की 9 जनवरी की लाइव स्ट्रीम देख लेना, ये वाला ट्रेड हमने लिया भी है, ठीक है। तो अभी तक तो एक भी स्टॉप लॉस हमारा इसके अंदर हुआ ही नहीं है, ठीक है। तो आगे चलते हैं, जहाँ पर हमारी स्ट्रेटेजी बनेगी हम वहीं पे देखेंगे इसको, ठीक है। तो ये इसकी क्लोजिंग और लो के बीच में अंदर भी नहीं है, तो ये हमारा सेटअप नहीं है, ठीक है। और नीचे चलते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये भी हमारा सेटअप नहीं है, ठीक है, ये भी हमारा सेटअप नहीं है, ठीक है। तो और ये भी हमारा सेटअप नहीं है क्योंकि इसकी ओपनिंग इस जगह पर हुई है, ठीक है, यहाँ पे इसकी ओपनिंग यहाँ पे हुई है, तो ये भी हमारा सेटअप नहीं है, ठीक है। तो और कहाँ पे ये इसका लो है और इसका हाई है, तो ये हमारा सेटअप है। एक ट्रेड हम यहाँ पे छाप सकते हैं इस तरीके से लो को, ठीक है। और अभी तक तो स्टॉप लॉस हुआ नहीं है, आपको पता ही होगा। और ये शायद बजट वाला तो नहीं है ना, नहीं, ये इसके ऊपर ओपन हुआ है, ये भी हमारी स्ट्रेटेजी नहीं है, ठीक है। ये इसके नीचे ओपन हुआ है, ये भी हमारी स्ट्रेटेजी नहीं है। ये इसके ऊपर ओपन हुआ है, ठीक है, ये भी हमारी स्ट्रेटेजी नहीं है, ठीक है। अब हम चलते हैं बैंक निफ्टी के अंदर, ठीक है। आप भी इसको बैक टेस्ट कर लेना, ज़्यादा फ़ायदा रहेगा, अच्छा रिस्क रिवार्ड का भी आपको पता चल जाएगा कैसा है, ठीक है। ये भी हमारी स्ट्रेटेजी नहीं है और ये भी नहीं है, ठीक है। ये कहाँ पर ओपन हुआ है इसका मैं देखता हूँ एक बार। इसने क्लोजिंग यहाँ पर दी है 3:25 और इसकी ओपनिंग ये है, ठीक है, इसकी ओपनिंग ये वाली है और पहली कैंडल यहाँ पर रुकी, ठीक है। तो ये कैंडल रुकी है तो आप यहाँ पे इसका ले सकते हो, ठीक है। ये वाला हमने लिया और ये हमारे इसके अंदर भी प्रॉफिट हो गया, ठीक है, स्टॉप लॉस नहीं हुआ इसके अंदर भी। और ये कहाँ पे ओपन हुआ, हाँ ये इसकी हाई और लो के अंदर ही ओपन हुआ है, ठीक है। और ये 9:15 की कैंडल थी, एक ये हमारा ट्रेड हो गया, ठीक है, दो ट्रेड हो गए इसके अंदर प्रॉफिट में, ठीक है। ये बिल्कुल इसी के अंदर ओपन, ये पिछला हाई था और ये लो के अंदर ओपन हुआ है, ठीक है। और ये ऊपर गया और हमारा इसके अंदर स्टॉप लॉस हो गया, ठीक है। ये एक ही स्टॉप लॉस हमारा इसके अंदर हो गया, मैं इसको रेड में मार्क कर देता हूँ, ठीक है। एक स्टॉप लॉस याद रखना कि एक हो गया हमारा, ठीक है। इसकी ओपनिंग क्लोजिंग इसके अंदर नहीं है, ठीक है, इसके अंदर भी नहीं है ओपनिंग क्लोजिंग, ठीक है। ये इस ऊपर ओपन हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे ये नाइन ट्वेंटी तीन बीस तीन पच्चीस और ये इसके यहाँ पर ओपन हुआ है, ठीक है। इसको तो एक हमारा ये हो गया, ठीक है, ये अंदर वाला था। और इसके अंदर 3:25 ये हमारे अंदर ओपन नहीं हुआ, यहाँ पे ओपन हुआ है और इसने हाँ हाई और लो के अंदर ओपन हुआ है, हाई ने हाई ने इसको तोड़ा नहीं है और लो इसको तोड़ा है, ठीक है। तो एक ही हमारा हो गया, ठीक है। ये तो ऊपर ओपन हुआ है, वो अलग स्ट्रेटेजी है, ये अंदर ओपन नहीं हुआ है। अंदर ओपन होगा तभी बात बनेगी। ये 22 तारीख 3:15 और 3:25, ठीक है। इसके बाद में 9:15 के कैंडल यहाँ पर ओपन हुई और इसने ये लो ब्रेक किया, तो एक ट्रेड हमारा ये बन गया।